यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
omshanti. अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। कहते हैं बोली एक अमोल है, जो कोई बोले जानी, ही तराजू तोल के तब मुख बाहर आनी। हमारे आंतरिक स्थिति का प्रत्यक्ष दर्पण हमारे बोल हैं। हमारे मुख द्वारा निकला हुआ हर वचन कैसे हमें और अन्य आत्माओं को प्रभावित करते हैं। आज इस गहराई को हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमेशा की तरह हमारे मध्य हैं प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
omshanti.
तो साहब, आज हम बात करेंगे 27 मई 74 के महावाक्यों के बारे में, जिसका टॉपिक है विश्व कल्याण के निमित्त बनी आत्माओं के वचन भी सदा कल्याणकारी। तो सब परमात्मा कहते हैं कि देखो, आवाज़ अगर यथार्थ नहीं है तो अच्छा नहीं लगता है ना। यंत्र में ज़रा भी खिटखिट है तो ऐसी आवाज़ पसंद नहीं करते हो ना। ऐसे ही आपका यह यंत्र मुख भी माइक है। इस मुख द्वारा भी जब कभी यथार्थ व युक्ति-युक्त बोल नहीं निकलते हैं तो उसी समय सबको क्या अनुभव होगा? या उस समय आपको मालूम नहीं पड़ता है क्या?
ये बहुत सूक्ष्म चेकिंग की बात है, क्योंकि जब हमारे सामने माइक होता है तो अपनी आवाज़ पर ध्यान दिया जाता है, और माइक अगर ख़राब होता है तो पब्लिक को कुछ समझ में नहीं आता या आवाज़ वो अच्छी नहीं लगती, कभी बहुत तेज़ है, कभी बहुत स्लो है, या कोई आवाज़ फटा हुआ है तो माइक का आवाज़ पसंद नहीं आता लोगों को।
जी। जी। हाँ जी। जी।
परमात्मा कहते हैं ये यंत्र का भी आवाज़ जब लोग पसंद नहीं करते तो आपका ये मुख भी तो एक माइक है, इससे जो आवाज़ निकल रहा है चेक करो वो लोगों को पसंद आता है या नहीं। कई बार हम ऐसे बोलते रहते हैं बोलते रहते हैं और सामने वाला डिस्टर्ब होता रहता है, वो समझता है ये क्यों ऐसा बोल रहे हैं। तो परमात्मा हम सबको कहते हैं अपने मुख के आवाज़ को भी चेक करो, जो मैं बोल रहा हूँ वो लोगों को पसंद आता है, यथार्थ है, युक्ति-युक्त है, या जो जैसा है वैसा बोल रहा हूँ। तो बोल को बहुत चेक करने की ज़रूरत है।
हम्म। तो सब परमात्मा कहते हैं कि जब स्थूल यंत्र का आवाज़ भी पसंद नहीं करते हो तो नेचुरल मुख द्वारा निकला हुआ बोल व आवाज़ स्वयं को भी और सर्व को भी ऐसे ही अनुभव होना चाहिए।
अगर यह महसूस करो तो इस घड़ी से क्या परिवर्तन हो जाएगा। क्या जानते हो, इस घड़ी से सदाकाल के लिए व्यर्थ बोल, विस्तार करने के बोल, समय व्यर्थ करने के बोल और अपनी कमजोरियों द्वारा अन्य आत्माओं को संग दोष में लाने वाले बोल सब समाप्त हो जाएंगे।
जब तक कोई आत्मा ये महसूस नहीं करती कि ये जो मैं बोल रहा हूँ ये व्यर्थ बोल है, ये दूसरों को कमज़ोर बनाने वाला बोल है, तब तक वो अपने आप को परिवर्तन नहीं कर पाता।
जी।
कईयों की एक नेचर बनी हुई है बोलने की, और जब भी, भी कोई सामने आता है तो कुछ न कुछ कमेंट्स रूप में या कोई ना कोई प्रकार से बोलते रहते हैं।
हम्म।
वो समझते हैं कि मैं जो बोल रहा हूँ सबको बहुत पसंद आता है। कई हंसी मजाक वाले भी बोल होते हैं, कभी-कभी तो अच्छे लगते हैं, लेकिन कभी-कभी वो लोग जो सामने वाले हैं उसको बहुत गलत समझते हैं। तो देख करके समझ करके वही बोल बोले जाएं जो लोगों को पसंद है, जिससे लोगों की उन्नति हो।
जी।
इसलिए बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है, क्योंकि बोल को कहते हैं, बोल बहुत अनमोल है। और बोल जो सिद्ध हो जाए, मान लो आज कोई महान आत्माएं कोई बोलती हैं तो उनके बोल कहते हैं ये महावाक्य हैं, वो सिद्ध होते हैं। तो हम सबको भी अगर ये ध्यान रहता है कि जो मैं बोल रहा हूँ और अगर वो व्यर्थ है और सिद्ध हो गया तो दूसरे का कल्याण हो जाएगा।
बिल्कुल।
इसलिए बोल पर बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है। उतना ही बोला जाए जितना दूसरों को पसंद है और जितना दूसरों के कल्याण निमित्त है।
सब इसी से संबंधित परमात्मा कहते हैं कि महान आत्माओं के हर बोल को महावाक्य कहा जाता है। महावाक्य अर्थात महान बनाने के महावाक्य। महावाक्य विस्तार के नहीं होते हैं। जैसे वृक्ष के अंदर बीज महान है और उसका विस्तार नहीं होता है, लेकिन उसमें सारा सार होता है। ऐसे ही महावाक्य में विस्तार नहीं होता, किंतु उसमें सार होता है। क्या ऐसे सार-युक्त, युक्ति-युक्त, योग-युक्त, शक्ति-युक्त, स्नेह-युक्त, स्वमान-युक्त और स्मृति-युक्त बोल बोलते हो?
हमें बहुत गहराई से चेक करने की ज़रूरत है।
जी।
जो हम बोल बोल रहे हैं वो कितना सम्मान युक्त हैं, दूसरों को आगे बढ़ाने वाले हैं, कितना उसके अंदर स्नेह समाया हुआ है, कितना योग युक्त होकर के हम बोल रहे हैं। क्योंकि बोल पर अगर हमारा ध्यान है तो सामने वाले का हम भाग्य बना सकते हैं, उसको बहुत समीप ला सकते हैं, उसके जीवन को श्रेष्ठ बना सकते हैं, क्योंकि बोलने वाले का बहुत अधिक प्रभाव सामने वाले पर पड़ता है।
इसलिए परमात्मा कहते हैं आप महान आत्माएं हो और आपको अपने एक एक बोल पर बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है।
जी।
ये बोल इतने महान, इतने श्रेष्ठ हों जो दूसरों की तकदीर को बना दें।
हम्म। सब एक बहुत सुंदर उदाहरण देते हुए परमात्मा कहते हैं कि जैसे आजकल की दुनिया में जो विनाशी पद धारण करने वाली विशेष आत्माएं हैं, वह भी अपने हर बोल को चेक कर फिर ही बोलते हैं कि कहीं मेरे द्वारा ऐसा कोई एक बोल भी ना निकले कि जो देश में व साथियों में संघर्ष का आधार बने। ऐसे ही विश्व का कल्याण करने के श्रेष्ठ कार्य में निमित्त बनी आप श्रेष्ठ आत्माएं हो। आपकी विश्व में विशेष स्थिति है। आपको यह भी चेक करना है कि मेरे द्वारा जो भी बोल निकले हैं, क्या वह सर्व के व स्वयं के प्रति कल्याणकारी हैं।
आजकल जो भी बड़ी पोस्ट पर होते हैं उनके बोल पर बहुत ध्यान दिया जाता है।
जी। जी।
और अगर आज कोई भी बोल कोई साधारण रीति से भी बोल देते हैं तो देखा जाता है पूरे देश में हलचल हो जाती है, उसकी बहुत ज़्यादा ग्लानि होना शुरू हो जाती है कि ऐसा क्यों बोला गया। तो परमात्मा भी कहते हैं कि जो भी कोई पोस्ट पर होते हैं, कोई पद होता है उनका ऊंचा, तो उनके बोल बड़े ध्यान से वो लिखते हैं पहले, फिर बोलते हैं।
हम्म।
ऐसे नहीं जो आया वो बोल दिया। तो परमात्मा कहते हैं आप तो बहुत महान आत्माएं हो, श्रेष्ठ आत्माएं हो, आप भी जो बोल बोलती हो आपके पीछे उस बोल से कई आत्माओं का भला हो सकता है और कई आत्माओं का नुकसान हो सकता है, क्योंकि आपने बोल दिया और फिर अगर कहते हैं मैंने सोचा नहीं था, मेरे से निकल गया, तो अगर सोचा नहीं और निकल गया तो वो गलत बोल कई आत्माओं का कल्याण कर देगा।
हम्म।
इसलिए परमात्मा ने बहुत सुंदर मिसाल दिया है कि बोल जो है बीज है, और बीज जो होता है उसमें सारा वृक्ष का सार होता है, वो विस्तार का नहीं होता। अगर हम कुछ भी बोलते हैं और उसका बहुत विस्तार है तो कई बार हम जो कहना चाहते हैं वो भाव हमारा, उसका अर्थ जो है वो छिप जाता है।
बिल्कुल।
तो परमात्मा कहते हैं कोई भी बोल महान आत्माओं के विस्तार के नहीं होते, वो सार में और युक्ति युक्त जितना बोलना है उतना ही बोलते हैं और फिर चुप हो जाते हैं।
हम्म।
हमारी दादियों की बहुत विशेषता रही है, हम देखते हैं जो बोलना है उतना ही बोलेंगे, उसके अलावा कुछ नहीं बोलेंगे। आप बुलवाना चाहोगे तो भी वो चुप। इसलिए परमात्मा ने बहुत अच्छा हम सबको पाठ पढ़ाया है कि उतना ही बोलो जितना लोगों को पसंद है, जितना उनका भला हो सकता है।
जी।
तो इतना अगर हमारा ध्यान है तो बहुत अच्छी अपनी स्थिति भी रहती है और जो भी हमारे संबंध संपर्क में आते हैं वो भी हमसे कुछ सुनना चाहते हैं कि आप मेरे लिए दो वचन, कोई दो वरदान, एक वरदान दे दो।
तो वो बोल सुनने के लालायित रहते हैं।
हम्म।
तो इसलिए परमात्मा हम सबको कहते हैं, आप महान आत्माएं अपने बोल पर बहुत ध्यान दो।
बिल्कुल।
बोल अगर अच्छा है तो संबंध अच्छे रहेंगे, समीप लोग आएंगे और सुनने के चात्रक होंगे।
वैसे परमात्मा कहते हैं कि आजकल की भी जो महान आत्माएं हैं, तो भक्त लोग उनके हर बोल के पीछे सत्य वचन महाराज कहते हैं, चाहे व्यर्थ हो और चाहे गपोड़ा भी लगाते हों, फिर भी समझते हैं कि ये महान आत्माओं के बोल हैं, तो यह महत्व रखते हैं। सत्य वचन महाराज का यह यादगार कब से आरंभ हुआ? पहले यथार्थ प्रैक्टिकल में चलता है, फिर भक्ति मार्ग में सिर्फ यादगार रह जाता है, यथार्थ नहीं होता है। तो जब भक्ति मार्ग में भी हर बोल का महत्व इतना अभी तक भी है, जो अंतिम घड़ी तक भी देख व सुन रहे हो, तो ऐसे महत्व वाले बोल जिसमें सत्यता तथा विश्व का कल्याण हो, क्या ऐसे हर बोल निकलते हैं?
कई बार हम लोग देखते हैं जब कभी कोई महान आत्माओं के मुख से कथा होती है, कीर्तन होते हैं और सुनने वाले जो भक्त भावना से बैठते हैं, उसके अर्थ को समझ रहे हैं या नहीं समझ रहे हैं, उसका क्या सही अर्थ होता है, न समझते हुए भी कहेंगे सत्य वचन महाराज, क्योंकि वो आत्माएं बहुत महान हैं जो बोलने वाली हैं, उनको वो इतना महत्व देते हैं, उनके प्रति उनकी भावनाएं होती हैं, इसलिए बोल पर ध्यान ही नहीं जाता, जो कुछ बोल रहे हैं सत्य है, सत्य है।
जी। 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 जी।
तो परमात्मा कहते हैं यादगार रह गई, यथार्थ नहीं बोल रहे हैं, उसमें कई बातें ऐसी होती हैं जिनका कुछ अर्थ भी नहीं होता, लेकिन ये जो कहावत चली है सत्य वचन महाराज की, तो कभी ऐसा समय था जब परमात्मा ने और उनके बच्चों ने ऐसे वाक्य बोले जो सत्य थे, हर वचन सत्य था, इसलिए कहावत बन गई सत्य वचन महाराज। तो जब ये प्रैक्टिकल में हुआ है तब भक्ति मार्ग में उसका यादगार चला, और यादगार इतना है कि आज तक कोई भी ऐसे गुरु हैं, बड़े पोस्ट पर पदवी पर हैं, इनके बहुत सारे फॉलोअर्स होते हैं।
हम्म। जी।
फॉलोअर्स अंधश्रद्धा से भी कहेंगे महाराज के मुख से निकला है, गुरु जी के मुख से निकला है, इसलिए सत्य वचन है।
जी।
कट नहीं करें, कहेंगे अगर हमारे संकल्प भी चल गए तो ये हमारा पाप हो जाएगा, गुरु जी श्राप दे देंगे, इतना भय रहता अंदर से, इसलिए उस बात को कट नहीं करते।
हम्म।
तो परमात्मा कहते हैं देखो भक्ति मार्ग में अभी तक भी गायन चल रहा है, लेकिन प्रैक्टिकल में संगम पर आप बच्चों के सामने जो परमात्मा के महावाक्य उच्चारण हुए वो सत्य वचन, और आप जब महान आत्माएं दूसरों के लिए बोलती हो वो सत्य वचन है।
हम्म।
इसलिए इस समय आपका अपने एक एक बोल पर इतना ध्यान होना आवश्यक है, नहीं तो कोई भी बोल ऐसा निकल गया और लोगों को आया कि ये सत्य वचन है तो हो सकता है उनका कल्याण हो जाए।
हम्म। और इसलिए भाई साहब परमात्मा कहते हैं कि दिन प्रतिदिन नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार जो महारथी व महावीर बन रहे हैं, उन्हीं के मुख से निकलने वाले हर बोल सत्य हो जाएंगे। अभी नहीं होते हैं क्योंकि अभी तक व्यर्थ और साधारण बोल ज़्यादा निकलते हैं।
वास्तव में जो भी आत्माएं ब्रह्मचर्य का पालन करती हैं, नित्य योग का अभ्यास करती हैं, पवित्र जीवन जी रही हैं, उनके द्वारा बोल निकलने वाला हर बोल सत्य हो जाएगा।
जी। जी।
लेकिन परमात्मा हम सबको कहते हैं कि अगर इस समय सत्य हो जाए तो उसमें बहुत सी आत्माओं का कल्याण हो जाएगा, क्योंकि कभी-कभी चलते-चलते कोई ना कोई हम व्यर्थ बोल लेते हैं, व्यर्थ सोच लेते हैं, या सुनी सुनाई बातों का बोल के ऊपर प्रभाव होता है, इसलिए वो बोल निकल जाते हैं।
जी।
किसी की बात हमने नेगेटिव सुनी हुई है और वो सामने आता है तो कुछ ऐसे बोल उनके प्रति निकल जाते हैं। तो परमात्मा कहते हैं अभी वो समय नहीं आया है जो आपके वचन सत्य हो जाएं।
जी।
अगर हो जाएंगे तो बहुतों का नुकसान हो जाएगा।
हम्म।
इसलिए समय आएगा आगे चल करके हम सब इतना जब अपने बोल पर ध्यान देंगे, कोई एक बोल भी सारे दिन में, परमात्मा तो यहाँ तक कहते हैं बच्चे सवेरे आँख खुलते रात को सोते तक तुमने सारे दिन में कितने बोल बोले, शाम को अगर गिनती करना चाहो तो गिनती कर सको ना, इतना आपका अपने बोल पर ध्यान हो।
हम्म। जी।
ऐसे नहीं जो आया बोलते जा रहे हैं, जब आया बोल रहे हैं। अगर इतना हमारा ध्यान है तो ये बोल बड़े अनमोल हैं, वो सिद्ध होंगे। लेकिन इतना हमारे पर अपने ऊपर ध्यान देने की आवश्यकता है।
बिल्कुल, और इसका एक और एग्जाम्पल परमात्मा देते हैं कि जैसे कोई लेख या आर्टिकल लिखते हैं अथवा किसी पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित करवाते हैं, तो लिखने वाले बाद में फिर से चेक करते हैं कि जो लिखा गया है वह ठीक व प्रभावशाली है, जो लक्ष्य व टॉपिक है क्या उसी के अनुसार है। ऐसे आप भी अमृत वेले से लेकर रात्रि तक प्रैक्टिकल मन, वाणी, कर्म, इन तीनों का एक लेख या लेखा लिखते हो, अर्थात ड्रामा में कर्म द्वारा नूंधते हो। रात को अपनी हर रोज़ की प्रैक्टिकल नूंध व लेखनी को चेक करो कि कितनी समर्थ अर्थात प्रभावशाली रही और कितनी व्यर्थ रही। क्या ऐसी चेकिंग करते हो?
बहुत महीन चार्ट है ये, और एक चार्ट रात तक कई बार भूल सकता है। परमात्मा हम सबको एक समय दे रहे हैं कि सवेरे से रात तक मन वचन कर्म से जो हुआ, जो सोचा, जो बोला, जो किया, उसका पूरा चार्ट, पूरा हिसाब शाम को जब सोने जाते हो तो चेक करो।
जी। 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 जी।
लेकिन अगर बीच-बीच में भी कभी चेकिंग का एक नियम बना लें, मान लो हम दोपहर तक सुबह से दस बजे तक, पहले पहर में हमने कितना समय क्या सोचा, क्या बोला, क्या किया, तो चेक करेंगे तो चेंज करना सहज हो जाएगा।
बिल्कुल।
क्योंकि कई लोग अलबेलेपन में चल रहे हैं, चेकिंग ही नहीं करते जो उसको चेंज कर सकें, परिवर्तन कर सकें। परमात्मा हम सबके बोल को एक शुद्ध बनाने के लिए, श्रेष्ठ बनाने के लिए चेकिंग की बड़ी अच्छी विधि बताते हैं कि आप सारे दिन में जो लेखा लिख रहे हो, जो कुछ कर्म कर रहे हो, बोल रहे हो, सोच रहे हो, एक बार चेक करो और यथार्थ अगर नहीं है उसको चेंज करो।
जी।
ऐसे करते करते आपके बोल यथार्थ हो जाएंगे।
बिल्कुल। ऐसा परमात्मा कहते हैं कि बाप दादा के पास हर एक बच्चे की हर घड़ी की तीनों रूपों में, अर्थात मनसा, वाचा, कर्मणा से की हुई प्रैक्टिकल नोंद इमर्ज होती है, जिससे रिजल्ट क्या दिखाई देती है कि अभी तक 75% बच्चों की आधी रिजल्ट व्यर्थ बोल व साधारण बोल में दिखाई देता है। इस हिसाब से अगर अभी से ही सत्य वचन महाराज हो जाएं तो कई आत्माओं के पुरुषार्थ को हल्का करने के व पुरुषार्थ को साधारण बनाने के निमित्त बन जाओ। इसलिए अब यह वरदान ड्रामा अनुसार सबको प्राप्त नहीं है।
परमात्मा हम सब की दिनचर्या को जब चाहें देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं, क्योंकि वो त्रिकालदर्शी हैं।
जी।
और कई बार वो कहते हैं कि मेरे पास भी, जैसे आज साइंस के साधनों में लोग कैमरे लगा देते हैं और जो भी आता है जाता है, जो भी कोई एक्टिविटी करता है तो कैमरे के अंदर रिकॉर्ड होती जाती है।
जी। हम्म।
जब चाहें उस रिकॉर्ड को देख सकते हैं, देखा जा सकता है क्या कौन आया कौन गया।
जी।
तो परमात्मा के पास भी ऐसे सूक्ष्म साइंस साइलेंस के बल के कैमरे हैं।
हम्म।
जब चाहें वो जिस बच्चे को चेक करना चाहें उनकी मनसा को भी चेक कर सकते हैं, उनके बोल को देख सकते हैं, उनके कर्म को भी देख सकते हैं। और जब वो देखते हैं कभी-कभी तो देख करके उनको लगता है कि मेरे बच्चों की अभी जो रिजल्ट है बोलने की, सोचने की, करने की, उसमें पचहत्तर परसेंट में आधे बच्चे फेल हैं ना। उनकी रिजल्ट जो है सोचने की, बोलने की, उसमें व्यर्थ है।
जी।
और अगर ये व्यर्थ बोल सिद्ध हो जाने लगे तो कई आत्माओं का पुरुषार्थ गिरती कला में चला जाएगा।
हम्म। बिल्कुल।
इसलिए ये वरदान, ये सिद्धि अभी तक किसी बच्चे को नहीं प्राप्त हो रही है।
हम्म।
तो परमात्मा तो अपने बच्चों के हर बोल को, हर संकल्प को जानता है और इसलिए वो ये वरदान नहीं देता कि एक एक का बोल सिद्ध होने लगे।
जी, जी, जी।
लेकिन समय आएगा जो हम सबके बोल, हमारे संकल्प सब सिद्ध होंगे।
बिल्कुल, और इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि विश्व के कल्याण के निमित्त आप अगर आत्माएं न चाहते हुए व न सोचते हुए साधारण रीति से भी किसी आत्मा को श्रापित करने के कार्य में निमित्त बन जाती हैं तो उसको क्या कहेंगे? वरदानी कहेंगे क्या? तो इतना अटेंशन और महीन चेकिंग वर्तमान समय बहुत आवश्यक है।
क्योंकि बोल अगर श्रापित करने वाले निकल गए तो हम जिस लक्ष्य से आगे बढ़ रहे हैं, जो हमारा लक्ष्य है कि हर आत्मा का कल्याण हो, जैसे शिव बाबा कल्याणकारी है, कल्याण के लिए आते हैं, तो अपने बच्चों को भी अपने समान बना रहे हैं कि मेरे बच्चे भी ऐसे विश्व कल्याणकारी बने।
जी। जी। जी।
कोई भी ऐसी एक्टिविटी न हो, कोई भी ऐसे बोल न हो जो आत्माएं श्रापित हो जाएं। अगर हम साधारण रीति से कुछ किसी के लिए सोच लिया, जैसे एक बहुत छोटा सा मिसाल है, मैं किसी के लिए सोच लेता हूँ कि ये तो सुधरने वाला ही नहीं, ये तो बदलने वाला ही नहीं, और कभी-कभी बोल भी निकल जाता है, इसके संस्कार तो बड़े कड़े हैं, ये तो इतना सिखाने के बाद भी ठीक नहीं हो रहा, सुधर नहीं रहा।
हम्म। जी। जी।
तो परमात्मा कहते हैं ये साधारण बोल जो आप बोल रहे हो, हो सकता है ये बोल उसके लिए सिद्ध हो जाए और वो सुधरना चाहे तो भी सुधर ना पाए।
बिल्कुल।
इसलिए बहुत ध्यान दे करके जो बोलते हो उन बोल पर ध्यान दो कि ये बोल किसी आत्मा का भला करेंगे, उसको आगे बढ़ाएंगे, श्रापित करने वाले बोल नहीं बोलना है।
जी। बिल्कुल भाई साहब। भाई साहब परमात्मा कहते हैं कि अब हर श्वास, हर संकल्प, हर सेकंड, हर कर्म, सर्व शक्तियाँ, सर्व ईश्वरीय संस्कार, श्रेष्ठ स्वभाव व सर्व प्राप्त हुए खजाने विश्व की ही सेवा के प्रति हैं। अगर अभी तक भी स्वयं के ही प्रति लगाते हो तो फिर प्रालब्ध क्या मिलेगी? मास्टर रचयिता बनेंगे या रचना? रचना स्वयं के प्रति ही होती है, परंतु रचयिता रचना के प्रति होता है। तो अभी ही मास्टर रचयिता नहीं बनते तो वह भविष्य में भी विश्व के मालिक नहीं बनते।
वर्तमान समय परमात्मा अपने बच्चों को अपने समान बना रहे हैं और जो रचयिता है उसका अपने एक एक शक्ति पर, एक एक खजाने पर ध्यान होता है। लौकिक में भी जो माता पिता होते हैं, जिनके ऊपर जवाबदारियां होती हैं, वो हर चीज़ का बजट रखते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि मुझे इतने परिवार को ठीक चलाना है, इनकी पालना करनी है, तो कोई शक्ति उनकी व्यर्थ न जाए, कमाई कितनी है, खर्चे कितना है, उनका बैलेंस रखते हैं।
जी।
परमात्मा कहता है रचना को सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो तो खाते पीते मौज कर रहे हैं, लेकिन जो रचयिता है, जो बड़े हैं घर के मुखिया हैं, उनको ध्यान देना पड़ता है।
तो हम सबको भी ध्यान देना है कि हम सब परमात्मा के बच्चे मास्टर रचयिता हैं।
जी।
और जब मास्टर रचयिता की स्टेज पर आते हैं तो अपने प्रति अधिक समय न दें। स्वभाव, संस्कार, अपनी आदतें, उनको ही मिटाने में अपनी शक्तियों को हम खर्च कर रहे हैं।
जी।
लेकिन ये सब शक्तियाँ अभी विश्व कल्याण के लिए हैं। जब हमारा ये ध्यान जाएगा तो स्वकल्याण तो स्वतः समाया हुआ है विश्व कल्याण में।
जी।
अगर हम दूसरे की सेवा में अपना समय दे रहे हैं, अपनी शक्तियाँ दे रहे हैं, तो वो शक्तियों का रिटर्न दुआओं के रूप में मेरे अपना आप में परिवर्तन कर देगा।
जी, बिल्कुल।
तो इसलिए परमात्मा हम सबको कहते हैं कि आप सब मास्टर रचयिता हो, जिनको विश्व राज्य लेना है, सतयुग चलाना है आगे चलकर, उन आत्माओं को मास्टर रचयिता की स्टेज पर रहना है।
बिल्कुल भाई साहब, आज हमने बहुत ही गहराई से समझा कि बोल का हमारे जीवन में क्या महत्व है। भाई साहब, इस स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि महान आत्माओं का हर बोल महावाक्य होता है। महावाक्य अर्थात हर बोल महान बनाने वाला। इसमें विस्तार नहीं परंतु सार समाया हुआ होता है। हमें सदा स्मृति में रखना है कि हम विश्व कल्याण के निमित्त आत्माएं हैं, इसलिए हमारा कोई भी बोल साधारण व व्यर्थ ना हो। हमें अपने हर बोल को महीन रूप से चेक करना है और अटेंशन देना है। परमात्मा ने बताया कि हम मास्टर रचयिता हैं, इसीलिए हमें अपनी हर शक्ति विश्व कल्याण के प्रति ही यूज़ करनी है। दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और Avyakt vaani के साथ आप सभी के समक्ष फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। omshanti.
मुख्य सार, हर बोल महावाक्य हो। महान आत्माओं के हर बोल महावाक्य अर्थात महान बनाने के महावाक्य, अर्थात हर बोल सार-युक्त, युक्ति-युक्त, योग-युक्त, शक्ति-युक्त, स्नेह-युक्त, स्वमान-युक्त और स्मृति-युक्त हो। आत्मा को श्रापित करने के कार्य में निमित्त नहीं बनो। आप लोग साधारण रीति से बोलेंगे, लेकिन आप महान आत्माओं के बोल सत्य होने के कारण कई आत्माओं का अकल्याण हो जाता है। इसलिए चेक करो कि मेरे द्वारा जो भी बोल निकलते हैं क्या कल्याणकारी हैं? व्यर्थ की तो बात ही छोड़ दो।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratna at Godlywood studio dot O R G.
इस श्रृंखला को प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए Godlywood Studio से संपर्क करें।